साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। इस क्लास में आप सीखेंगे करणी का जोड़। जैसे देखिए, नॉर्मल संख्याएं हम सभी जोड़ लेते हैं, है ना। अगर चार में तीन जोड़ना हो तो सात होगा, सबको पता है। लेकिन अगर उस पर रूट लगा है तो फिर उसकी कहानी थोड़ा अलग हो जाती है। जैसे देखिए, अगर मैं आपसे ये सवाल पूछूं तो इसमें कितने लोग बता पाएंगे? ईमानदारी से बताना, बहुत प्यार से आराम आराम से पढ़ाएंगे, भाग दौड़ नहीं है। देखिए, सबको पता है, कुछ लोगों को नहीं पता है। इनको जब जोड़ेंगे तो इसका आंसर ये होगा। कैसे होगा, क्यों होगा, आइए बताते हैं। देखिए यहाँ पे समझिए, जैसे अगर हम 45 में 5 को जोड़ें या 15 जोड़ें तो आपको पता है 60 होता है, सभी को पता है, जानते हो। अगर हम तीन यक्स में यक्स को जोड़ें तो ये चार एक्स होता है, हाँ जानते हो। वैसे अगर हम तीन में और अंडर रूट चार को जोड़ें तो ये रूट सात नहीं होता है। यही तो आपकी गलतफहमी है, ऐसा नहीं होता है। क्यों और कैसे, कब, ये सारे सवाल यहाँ जवाब मिलेंगे। इस वीडियो को बस अगले 10 मिनट तक आपको देखना है, उससे ज़्यादा नहीं देखना है। कोई भी प्रकार का डाउट है तो आप कमेंट करिए, हम उसका जवाब देंगे। बस आपको पूरा देखना है क्लास को, बीच में छोड़ के नहीं जाना कतई। आइए, क्या इसका आंसर आप कर लेंगे? शायद बाद में कर पाएंगे जब मैं आपको बेसिक बता दूं। देखिए, करणी का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैंने एक लिख दिया ऐसे यहाँ पे, मान लो यहाँ पे लिख दिया सत्रह, यहाँ पे लिख दिया नौ, यहाँ पे लिख दिया तीन, समझ गए। यहाँ एन की जगह पे सत्रह है, पी की जगह पे नौ है और ए की जगह पे तीन है। जहां पर एन करणीगत है या आधार है, ए घात है या करणी घात है, और ये पी जो है उसका गुणनखंड है। वैसे आप मुझे इसको देख के कंपेयर करके बताओ, इसमें करणीगत क्या है? बहुत आसान है, करणीगत सत्रह है, है ना। घात क्या है? नौ है, और घात नौ है नहीं, घात तीन है ऊपर जो लगी है, ये गुणनखंड नौ है। समझ गए ये चीज? अब मत डाउट में ना रहना। चलो, करणी को जोड़ने या घटाने के लिए उनका आधार तथा उनकी घात समान होनी चाहिए दोनों में, ठीक है। ऐसा नहीं कि जो आधार रहे वही घात भी रहे, ऐसा नहीं। दो पद रहेंगे ना करणी के तभी तो जुड़ेंगे भाई, अकेले तो कोई जुड़े घटेगा नहीं। तो उनमें दोनों में घात घात समान हो, आधार आधार समान हो, ठीक है। और करणी जोड़ में करणीगत यानी आधार जो है वो कभी बदलता नहीं है, वही रहता है, सिर्फ और सिर्फ गुणनखंड आपस में जुड़ते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख सकते हो अंडर रूट ये सात और ये चार इनमें जोड़ा गया, तो ये सात जो है इनका आधार था, दोनों में समान था। इनकी घातें दो थी, अगर कुछ नहीं लगा रहता है रूट के ऊपर तो घात दो मानी जाती है हमेशा। तो घात दो थी और इसका गुणनखंड चार था, इसका एक था, तो चार एक पाँच हो गया। अभी और क्लियर होगा आगे चल के। आइए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मुझे आप सभी ये बताओ कमेंट करके फट से कि इसमें करणी घात कितना है, जल्दी करिए। एक मिनट रुक गया क्या है यार, ओह थोड़ा रुकना।
करड़ी घात कितना है? रुकना थोड़ा सा, बड़ा झमेला वाला लफड़ा हो जाता है भाई, क्या ही बताऊं मैं। ए यार, हाँ तो अब आ गया। आ, बड़ा दिक्कत हो जाती है यार, मैं क्या ही बताऊं। चलो देखो बढ़िया है। हाँ तो क्या देखे थे इसमें, मैंने पूछा कि करड़ी घात कितना है, तो साथ ही मेरे अगर कुछ नहीं लगा रहता है तो करड़ी घात क्या मानी जाती जानते हो? करड़ी घात दो मानी जाती है। यहाँ करड़ी घात दो है, यहाँ पे कुछ नहीं तो करड़ी घात दो है, यानी दोनों में घात बराबर है। घात बराबर है, इनका बेस ट्वेल्व है दोनों में, यानी आधार समान है, है ना? तो आधार समान है, घात भी समान है। देखो घात दो है, आधार बारह है, ये दोनों समान होना कोई जरूरी नहीं है, कोई मतलब नहीं। इसकी घात इसकी घात समान होनी चाहिए, इसका आधार इसका आधार समान होना चाहिए। तो इसलिए जो गुणनखंड है वो जुड़ेगा आपस में, इसका बारह इसका सात हो जाएगा उन्नीस, और ये अंदर रूट बारह जो है वैसे रहेगा, ये सी वाला सही है, ठीक है। ये भी सही है, उन्नीस हुआ है जुड़ के, लेकिन अंदर का जो जोड़ लिया चौबीस हो गया, गलत है, क्योंकि इसका जो आधार है वो चेंज नहीं होता, वही रहता है। समझ गए ना? बढ़िया, चलिए आगे बढ़ें और सवाल करें। <clears throat> एक चीज़ और, करणीगत अगर असमान होते हैं तो कभी जुड़ते नहीं हैं, ना जुड़ते हैं ना घटते हैं, यानी उनसे कोई प्रकार का नया पद नहीं बनता है। जैसे ऐसे समझ लो कि अगर आपने घर में एक कुत्ता पाल रखा है, एक बिल्ली पाल रखा है, तो ना तो आपके घर में कुत्तों की संख्या बढ़ेगी ना बिल्लियों की बढ़ेगी, मतलब जो आपने पाल रखा उनमें, क्योंकि उनमें कोई प्रकार का ऐसा रिलेशन नहीं बनेगा कि एक नया पैदा हो कोई, समझ रहे हो, क्योंकि दोनों बिल्कुल अलग अलग हैं। वैसे यहाँ पर अगर ये बिल्कुल अलग अलग रहेंगे ना तो इनकी घातें बराबर रहेंगी और ना ही इनके आधार बराबर रहेंगे, तो ये जुड़ के कुछ नया नहीं बनाएंगे, ठीक है। लेकिन दूसरा एग्जाम्पल जो अभी पहले शुरू में आपने देखा, अगर आपने घर में एक मेल डॉग एक फीमेल डॉगी पाल रखा है, कुत्ता कुतिया पाल रखा है, तो उससे और नए बच्चे पैदा हो सकते हैं क्योंकि वो सेम कैटेगरी के हैं, समझ रहे हो। ये एग्जाम्पल आप वहां से जोड़ के देखोगे तो आपको बहुत अच्छा समझ में आएगा। फिलहाल आइए आगे देखें, तो ये कुल मिला के अलग अलग है बिल्कुल, तो ये जुड़ेंगे नहीं, कुछ नया इसमें नहीं बनने वाला है, ठीक है। आइए ये इसको देखिए, ये फीडबैक है बच्चों के, ये दिक्कत है उनकी math को लेकर के। इन्होंने पहले से भी क्लास लिया था, मैंने पूछा कि आपने पहले भी ज्वाइन किया था, फिर आप दोबारा क्यों करना चाहते हैं दो साल बाद। इन्होंने कहा अरे सर वो मैं कंप्लीट नहीं कर पाया था, बट अब की बार जो है मेरी वाइफ पढ़ेगी। कौन पढ़ेगा? अब की बार मेरी वाइफ पढ़ेगी क्योंकि अब मेरी हो गई है शादी। हम्म, समझ रहे हो? तो ऐसे भी लोग पढ़ते हैं, ऐसे भी लोग पढ़ते हैं जो बिल्कुल मतलब सीनियर हो चुके हैं, छोटे बच्चे नहीं होते ये सब। आप लोगों को लगता है कि एक अच्छा पाँच वाले को पढ़ा रहे हैं, पाँच छः वाले को नहीं पढ़ाते हैं, ये पाँच छः में इनके बच्चे पढ़ते हैं। आगे देखिए, क्या आप इनका आंसर बता सकते हैं? बताइए जनाब, इनमें क्या है? आ, बेस फोर है, इसका बेस फोर है और इसका गुणनखंड वन है, इसका फाइव है, क्या होगा? देखो बहुत आसान है भाई साहब, आधार समान है तो आधार तो फोर ही रह जाएगा, ये जुड़ेगा फाइव वन में तो सिक्स हो जाएगा, तो सिक्स कहीं है नहीं, इसका आंसर होगा नॉन ऑफ these और इसका राइट आंसर ये होगा। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर ऐसे लिख देता एक, तो ये इसका आंसर हो सकता था, मे बी पॉसिबल। ठीक है, आगे बढ़ें, सभी को समझ में आ रही? करड़ी का जोड़ना, करड़ी का घटाना भी ऐसे ही करते हैं। क्या ये कुछ हो सकता है? जरा सोचो और बताओ। हाँ, कुछ हो सकता है इसमें? आइए पहले इनका बेस देखें तो इसका सात है, क्या है? सात है। इसका क्या है? इसका देखो तीन है। इनका आधार ही अलग अलग है। जो एग्जाम्पल मैंने बताया था बिल्ली कुत्ते वाला है ना, बिल्कुल अलग अलग है ये। तो ये जुड़ के कुछ नया नहीं बनाएंगे, ना ये घटेंगे ना ये जुड़ेंगे, कुछ नहीं करेंगे, अलग अलग रहेंगे। समझ रहे हो? तो कुल मिला के ये संभव है ही नहीं, ना ये जुड़ेगा ना घटेगा, आपका ये ऑप्शन हो जाएगा डी वाला। घात तो बराबर है, इनकी घात कुछ नहीं तो दो मानी जाएगी, इनकी भी दो, बट आधार बराबर नहीं है। अब इनको देखो भाई साहब, ये क्या है? तेईस है, ये इक्कीस है, एक सौ इक्कीस। क्या बराबर है? बताओ, क्या आधार बराबर है? नहीं ना। अगर आधार बराबर नहीं है मेरे यार तो क्या होगा फिर? घात तो बराबर भले है इनमें, घात कुछ नहीं तो दो मानी जाएगी, क्या होगा? दो, यहां पर भी दो, बट आधार बराबर नहीं है सो ये जुड़ नहीं सकता है, ये वैसे का वैसे रह जाएगा, कुछ नया नहीं बनेगा। बिल्कुल ऐसे रे बाबा कैसे, देखो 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 मैं तुम्हें बताता हूँ, देखो बिल्कुल वैसे जैसे अगर अभी हम आपको कहें, क्या कहें पता है तुम्हें? देखो जैसे अगर हमने आपको कहा कि ये बताओ भाई साहब कि तीन यक्स में अगर हम दो वाई जोड़ें तो क्या होगा, तो तुम्हें क्या लगता है जुड़ेगा ये? जुड़ेगा? नहीं जुड़ेगा। तीन यक्स अलग पद है और चार वो जो वाई वाला वो अलग पद है, सब अलग अलग हैं, आपस में कभी नहीं जुड़ेंगे ये। तो वैसे का वैसे रहेंगे, इनका अगर जोड़ने को कहेंगे तो इनका आंसर ये खुद ही होंगे, कुछ नहीं, यही सवाल यही जवाब। ठीक है, इनमें कोई बताएगा नहीं मन? नौ नंबर में है ना कितना आसान करड़ी का जोड़ना घटाना, दस मिनट में मजा आ जाएगी गुरु। देखो नौ में A B C D option है, बताओ। अरे पियर का पियर का अलग है, सफेद का सफेद का अलग है। देखो इनमें पहले तो बेस सब में इक्वल है, इसका मतलब पहली उम्मीद है कि पहली शर्त ये पालन कर रहा है। दूसरे में सब में घात बराबर है, दो दो कुछ नहीं तो दो माना जाता है, यानी दोनों घात मतलब कंडीशन पे ये पास हुआ, मतलब जुड़ जाएगा। तो तीन तो तीन ही रह जाएगा, चेंज नहीं होगा। और यहाँ पे गुणनखंड कुछ नहीं तो वन, यहाँ पे तो सात है, यहाँ पे नौ है, नौ सात सोलह एक सत्रह, सत्रह रूट तीन आएगा, यानी आपका ये बी वाला सही।
बढ़िया, चलो इसमें दस में बताओ, देखो आधार समान है, दोनों में समान है, घात भी समान है, तो ठीक है जुड़ जाएगा। इसका इक्कीस, इसका एक बाईस, बाईस रूट तीन आएगा। कहीं सही है? कोई नहीं सही है, तो ये सी वाला सही हो जाएगा, नॉन ऑफ these. ठीक है, किसी का कोई सवाल है, कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। हम मैथ सिखाते हैं आपको बिल्कुल जीरो से शून्य से, यहाँ से सिखाते हैं। तीन में दो जोड़ते हैं तो पाँच होता है, ये भी बताते हैं। फिर ये भी बताते हैं कि तीन एक्स स्क्वायर में पाँच वाई जोड़ोगे नहीं जुड़ेगा, क्यों नहीं जुड़ेगा, सब बताते हैं। इसके बाद में अभी देख ही रहे हो आपकी करड़ी का जोड़ना सिखा ही रहे हैं। तो अगर आपको मैथ में कुछ भी नहीं आता तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नीचे स्क्रीन पर नंबर चल रहा है उस पर संपर्क करें। ganit सिखाने की संपूर्ण गारंटी होती है प्यारे। बस आज के लिए दीजिए इजाजत, मिलते हैं फिर अगली क्लास में रात के नौ बजे से फ्री लाइव देखें बेसिक मैथ का। रात के दस बजे से भी DELED का मैथ होता है, जो कि वो भी बेसिक ही होता है। तो अभी प्रेजेंट में दो फ्री क्लास चल रही है यूट्यूब पे, बाकी वीडियो सुबह आ जाता है पाँच बजे छः बजे।